नॉर्मल प्रोपर्टीज लेते हैं, रेड कलर, रेड कलर का प्रोपर्टी क्या है, इस कलर में जिंक है, आइरन है, पोटाशियम है, ओक्सिजन है, ओके, ये सब इसके अंदर मौजूद है, ठीक है, अब ये सब कौन सा कौन सा चीज देता है, रेड चेरीज, पहले फुड की प्रोपर्टी देख लेते हैं, कि फुड में से हम कैसे ये सब प्रोपर्टीज को we can enjoy, ओके, I will give PDF, जो भी मैं पढ़ा रही हूं, उन सब का, बट स्टिल, I would recommend कि आप एक नोट और पेन लेके बैठे हैं, क्योंकि कभी का बार, not necessary, हम जो भी बोल रहे हैं, उस सब PPT में है, वो होई नहीं सकता, हम लोग ये दो-दो घंटे का class PPT में नहीं cover कर सकते हैं, so just write it down, आपको जो भी pointers लिखने में, ठीक है, it gives sugar, beetroot, radish, spinach, tomato, red cherries, इन सब में आपको red color मिलेगा, it is, what is red color, red color आपके body से क्या associated है, red color is about your blood, your blood stream, ठीक है, major part of your body, जो उपर से नीचे तक जाता है, अगर blood में कहीं, उसके flow में कुछ problem आ जाता है, तो क्या-क्या हो सकता है, brain related problem, brain average, fits आ सकते हैं, seizures आ सकते हैं, tumor बन सकता है, cancer हो सकता है, high BP, low BP हो सकता है, मतलब, dimnesia हो सकता है, बहुत सारी चीजें related to blood, because वो oxygen को हर जगर फैलाता है, okay, और oxygen हर cell में होना बहुत ज़रूरी है, हमारी memory loss होती है, because cell में oxygen लेवल की कमी हो जाती है, we will talk about a little bit about science here, because psychological problems, मैं यह बोल रहे थी कि जब हम facial भी करेंगे, तब भी हम, मैं थोड़ा सा हर चीज में medical background देना prefer करती हूं, because हमारा body जो है science से भी बना है, other than nature, so थोड़ा दोनों balance करना ज़रूरी है, psychological properties, what are psychological properties of red color, if red color is enough in you, मतलब वो उतनी मात्रा में है जितने आपके body में होना चाहिए, तो क्या-क्या होगा आपके अंदर, full of courage, कभी low self-esteem आ ही नहीं सकता है, जब red color आपके अंदर भरपूर हो, ठीक है, आपकी energy कभी low feel हो ही नहीं सकता है, अगर आपके अंदर red color की property हो, आप हर किसी को help करोगे, because आपके अंदर इतनी energy है कि you are enough, आप feel करोगे कि हाँ, अब मैं vitality से भरपूर हूँ, तो when we feel like, okay, we are satisfied, तभी हम दूसरों की मदद और भी अच्छे से कर सकते हैं, वैसे भी करते हैं, but और भी अच्छे से कर सकते हैं, when red color is enough in your body, okay, जब जिसका red color properly होता है, you can feel the vibe, उनके अंदर से इतना energetic होता है, they are not workaholic by the way, but yes, they will not say no, ना वो tired होते हैं, they can do multitasking, okay, अगर यही चीज़ जादा हो जाती है तो, red color की property, जादा हो जाता है तो, क्या-क्या हो सकता है, you will control everybody, controlling free हो जाते हो आप, why controlling, control किसी को क्यों करते हैं, क्योंकि हमें insecurity हो जाती है, insecurity कैसा emotion है, जो सब को control करने पर मजबूर करता है, घर-घर की कहानी है यह तो, घर में ही कितने लोग कितने लोग को control करते हैं, है न, तो this comes because आपको मेरी बात माननी चाहिए, वो वाला attitude आजाता है, then the red color is less in their body, okay, emotional attachment इतना हो जाएगा उनका कि, you know, they will actually hurt, कभी का बार love में, आप, आप लोगों में से, हम सब को ही पता है, जब किसी न किसी का love affair चलता है, मेरे को तो लगता है, वो इतने, कभी का बार, लडाई, sad, बस यही चलता है, right, बहुत सारी चीज़ें लेंदेन में ही निकल जाती है, फिर प्यार नहीं रहता होँदा, so to keep up a relationship, इना, vital और happiness के साथ, उसमें red color की कमी आजाए, एक passion मर जाता है, वो control में आजाता है, because excessive anger हो जाता है, low red color also gives excessive anger, and this anger is not good, वो उसी को जला देगा, वो एक ऐसा fire है, जो पुदी जल जाएगा, okay, excessive anger, वो दूसरों को जलाएगा, जादा red color दूसरों को जलाएगा, दोनों जगह अपना ही नुकसान करते हैं, ठीक है, इसी लिए वो जो bull का जो race होता है, उसमें red color दिखाते हैं, ताकि उसको गुसा आए और वो भागे, so this is that kind of color जो जो एग्रिवेट करता है, it aggravates anger, okay, but at the same time, manifestation का color है yellow, yellow भी है और red भी है, वो भी हम करेंगे, मेरे को याद दिला ना, we will do manifestation here, okay, physical properties, what are the physical properties here, body में red color किस का ध्यान रखता है, your anemia, which is, it's a hemoglobin count, वो red color है, अगर red color की problem हो जाते हैं, leukemia हो जाता है, skin related issues, and RBC count, red blood cell count, red color, जो bones को strong रखता है, क्योंकि bone तो white color का है, बट उसके अंदर का जो, वो है अपना, bone marrow, bone marrow is again red color, उसका जो बाहरी finish है, tissue, muscles, fiber, वो सब red color, okay, so muscular and circulatory system is again red color, fine?